नौ मैई से चल रहे लिपकों के चार सुत्री मांगों का आंदोलन और भी व्यापक होता जा रहा है बल्रामपुर जिले में समस्थ दिभागों के लिपक एक दिन का उकास लेकर एकत्रित हुए और अपने आंदोलन को आगे बढ़ाया लिपकों ने धरना इस्तल पर एक दिवसी धरना देते विए पूरे सहर में रहली निकाल कर सासन के खिलाप परदर्शन किया उसके बाद नारेवाजी करते वे समस्थ लिपक कलेक्टेट पहुंसिया और मुख्य सचीवा राजपाल के नाम कलेक्टर को ग्यापन सौपा और अपनी मांग पूरी करने की बात कही लिपकों ने बताया कि साल 2013 में चुनाओ के समय भाजपा ने अपने घुषणा पत्र में जो वादे किये थे उसमें आज तक पूरा नहीं किया जा सका है लिपक संग उसी को पूरा करने की मांग कर रही है लिपकों के चार सूत्री मांगों में पदोनती, वेतनमान, वेतन विसंगती और साथवे वेतनमान का एरियस भुक्तान सामिल है फिराल मांग पूरी नहीं होने पर आगामी 26 जुलाई से अनिचित करी नहरताल पर जाने की चितावनी दी गई है जो 1989 से ही वेतन विसंगती चली आ रही है उसके दूर करने की मांग हमारी चल रही है इसमें तृती चरण में हम लोग आंधुलन के तृती चरण में काली पट्टी लगा कर एक तक जून से 26 जून तक काम किये हैं और विरोध प्रदर्शन प्रदर्शित किये सर्कार से हमने कई चरणों में प्रयास किया और अपना ग्यापन सोपा है लेकिन अभी तक इस समन में कोई पहल नहीं है जिसमें आज हम लोग आंधुलन के चतूर चरण में एक दिशी सामोई का वकास लेकर और लिपिक कर्प्यारी संग के चतूर चरण का अंधुलन है पहली बरसात में ही अस्पताल की पोल खुल गई है मान्सुन की पहली बरसात में अस्पताल की लेबरेटरी जनली सिसु वार्ट साइथ वार्टर में पानी भर गया है लिहाज आ वार्ट की हालत काफी खराब हो चुकी है प्रबंदन ने बरसात के काण मरीजों को एक दूस कर दी गई है उदैपुर्वाटी कस्वे में इसी स्री टूंडर मलपीजी महाविध्याले परिशर में ब्यस्टी फाइनल में अस्टी प्रस्टर से अधिक अंग प्राप्त करने वाले छाथ छात्राओं को माला पनाकर वा मिठाईयां खिलाकर सम्मान किया गया यह दौरान मह अभी द्याले के फ्रिस्पल डाक्र टी और ओजा ने मा सरुस्टी की प्रिश्मा के सामने दीप प्रोजलित कर कारकरम की सुरुवात की उन्होंने कहा कि आज के समय में पढ़ाई करना बेहत जरूरी है जो बच्चे पढ़ने कर आगे बढ़ते हैं उनका समान समाज और दे हमें बाहर से देखने पर ये कोलेज इतना वो लगानी लेकिन जब हम इस कोलेज में आएं तो यहां के पाया की पढ़ाई के परती हमें हर प्रकार की जो शुवीदा चाहिए थी वो हमारे सर्ण ने हमें दी है हमारे यहां से जिन बच्चों ने इस नातएक परिक्षा उत्तियश्ण की है उनके वेलकम के लिए चोटा से कारेक्रम आयुजद किया गया है। हमारी आसा के अनुप बच्चों का प्रफार्मेंस बहुत अच्छा रहा है। इसमें इनके । समस्ता हूं यहां की माटी का भी योगदान रहा है। और हम इनको यहीं कहेंगे आगे जीवन में जहां भी रहो शक्री रहो अच्छे विचार हो हमेशा अपने अलावा अपने समाज और अपने देश अपने राष्ट के बारे में अपनी संस्कृति के बारे में भी सोचते रहो मुझे पूरी उमीद है ये बच्चे जहां भी जाएंगे इस संस्था के साथ साथ इस छेत्र का इस कस्वे का और अपने पूरोजाओं का नाम रोशन करेंगे सामाजिक नियायम अधिकाईता विभाग की ओर से जोदपूर कलेक्टेट सभाकार के बाहर केंदरी क्रिसी राजमंत्री गजेन सिन से खावत के हाथों दिव्यांगों को इसकूटी का बित्रन किया गया इस विशेष योगजन सिविर में कुल 55 आवेदान आये थे जिसमें से 40 को इसकूटी बित्रन की गई इनमें 16 से लेकर 30 वर्स की आयू के नीमित छात्रों को इसकूटी प्रदान किया गया दरसल दिव्यांगों को मुख्यमंत्री वसुन्द्रा राजे की तरफ से बड़ी सवगात दी गई ताकि दिव्यांग जन भी समाज में अपनी बराबर की भागेदारी निभा सके हैं जीवन में एक बहतर मुकाम हासिल करने में उन्हें किसी प्रकार की कोई दिव्यांगों करके और इतने भी भात्वर्स के अंदर प्रकति से भी दिव्यांग भात्वर्स में राजस्तान जुरत्पुर नहीं राजस्ताने पूरे देश वर में एक भी दिव्यांग ऐसा नहीं रहेगा जिसको किसी भी प्रकार की आज जैसे आप देख रहे हूं राइल साइकल इसको ठीडी जा रही है और उपकर जितने भी होंगे सरकार की परब से अक्लब्द होगा मैं तन्यवाद देना साओंगा हमारी मुख्य मंत्री वसंद्रा राजस्तान जी को उन्होंने भी इस योजना को संकल्ब के साथ में लिया है और पूरे संपोर्ण राजस्तान के अंदर ये कारकम चल रहा है उसकर में हमारे मानने मंत्री सहर के रातानाटा एरिया में मंगलवार को ही दिन दहाले लूट के मामले में पुलिस ने 18 घंटे में खुलासा करते बड़ी सफलतार जित की है पुलिस वार्दात के कुछ घंटे के बाद तीन लोगों को ग्रपतार कर लूट की रासी वार्दात में प्रियूप चाकू वा चाकू के वार से वह जक्ति होने के साथ बड़ाहट में गिर गया इस घंटना की जानकारी पर रातानाटा पुलिस घंटना असल पर पहुंच कर मुआयना की कड़ी मसकत के बाद पुलिस CCTV फूटेज और आसपास के लोगों के बयान के आधार पर उत्तम सिंग तक पहुंच इतने में सफलता हासिल की इसी के साथ बयान के आधार पर दो अन्य पकड़ाय आरोपियों ने भी अपना जुन्म कुबूल कर लिया है तीनों आरोपियों के निसान देही पर तीनों से अलग अगरासी बरामत की गई फिरहाल आरोपियों से भी भी पूछता जारी है